The diameter of a metallic ball is 4.2 centimetre. तो हमें एक metallic ball दी गई है, जैसे ये कंचे होते हैं, राइट। तो metallic ball यानी कि बिल्कुल अंदर से solid. What is the mass of the ball if the density of the metal is 8.9 grams per centimetre cube. देखो हमने इसका मास निकालना है, ठीक है। मास क्या होता है? मास होता है डेंसिटी मल्टीप्लाइड बाय वॉल्यूम, ठीक है। ऐसा क्यों, मैं अभी समझाता हूँ आपको, क्योंकि ये फॉर्मूला कई बार याद नहीं आता, तो उसको आप क्वेश्चन से ही रीड करके बना सकते हो, ठीक है। कैसे, ये मैं आपको बताऊंगा। पहले हम क्या करते हैं, पहले हम इसकी वॉल्यूम निकाल लेते हैं, ठीक है। अब इसकी वॉल्यूम निकालनी है, और वॉल्यूम यानी कि वॉल्यूम किसकी निकालनी है हमने, एक स्फेयर की। बॉल जो है ये बिल्कुल स्फेरिकल है, ठीक है, स्फेयर शेप की है। कोई भी स्फेयर हो उसका वॉल्यूम क्या होता है, four by three pi R cube. तो हमें सिर्फ और सिर्फ रेडियस चाहिए होता है, पाई कांस्टेंट है, फोर बाई थ्री कांस्टेंट है, सिर्फ रेडियस पता हो तो हम उसका वॉल्यूम निकाल सकते हैं। अब हमें इसका डायमीटर ऑलरेडी गिवन है, डायमीटर कितना है इसका, 4.2 सेंटीमीटर्स। तो इसका मतलब रेडियस कितना आ जाएगा, अगर ये 4.2 सेंटीमीटर्स तो रेडियस सिर्फ और सिर्फ इसका हाफ हो गया, ठीक है, यानी कि 4.2 divided by 2 which is equal to 2.1 centimetre. Radius आ गया। अब हम इसका वॉल्यूम निकाल लेते हैं, तो वॉल्यूम कितना हो गया, फोर बाई थ्री इंटू पाई। हमें ऑलरेडी क्वेश्चंस में बोला गया है कि अगर कुछ ना गिवन हो तो twenty two by seven use करो। आर 2.1 हमने अभी अभी ये फाइंड आउट किया 2.1, और इसका मुझे क्या करना है, क्यूब। ये जब आप सॉल्व करोगे तो ये आपके पास आ जाएगा 38.808 centimetre cube. Centimetre cube volume के यूनिट होते हैं। ना याद हो कि वॉल्यूम के यूनिट क्या है तो बड़ा इजी होता है। देखो आपने आर क्यूब किया है यहाँ पे, पाई कांस्टेंट, फोर बाई थ्री कांस्टेंट, इनका कोई यूनिट नहीं होता, इनको छोड़ दो, सिर्फ और सिर्फ आर क्यूब किया आपने, और आर कितना था, 2.1 सेंटीमीटर्स, तो यानी कि आपने सेंटीमीटर क्यूब किया तो इसलिए यहाँ पे सेंटीमीटर क्यूब आ गया, तो ये वॉल्यूम के यूनिट हो गए। अब जस्ट इन केस आपको क्वेश्चन में ये समझ में ना आए कि मास का फॉर्मूला क्या होता है, डेंसिटी इनटू वॉल्यूम, तो आप ना उसको यहाँ से ही एनालाइज करके देखो। वो कहता है कि इसकी डेंसिटी कितनी है, 8.9 ग्राम्स पर सेंटीमीटर क्यूब, कि एक सेंटीमीटर क्यूब, एक सेंटीमीटर क्यूब का मास जो है वो 8.9 ग्राम्स है। डेंसिटी का मतलब ये होता है, डेंसिटी का मतलब ये होता है कि एक सेंटीमीटर क्यूब में कितने ग्राम्स हैं, ओके। तो एक सेंटीमीटर क्यूब में अगर इतने ग्राम्स हैं तो इतने सेंटीमीटर क्यूब में कितने होंगे, इसको आप इससे मल्टीप्लाई कर दो, वो आपका मास आ जाएगा। सो, अब इसी कॉन्सेप्ट को हम यहाँ यूज़ करेंगे तो हमारा मास कितना हो गया, Density कितनी है? 8.9 ग्राम्स पर सेंटीमीटर क्यूब। और इसको मैं अब किससे मल्टीप्लाई कर दूंगा? टोटल वॉल्यूम से। और टोटल वॉल्यूम कितना आया? 38.808। और ये मेरा आंसर आ जाएगा 345.3912 इतने ग्राम्स। अप्रॉक्सीमेटली आपको अगर टू डिजिट में लिखना हो तो आप सिर्फ 345.39 ग्राम्स भी इसको लिख सकते हो, दैट्स ऑल्सो फाइन। चाहे यहाँ छोड़ दो आंसर, चाहे यहाँ छोड़ दो, both are okay. So that's it from this tutorial. Keep watching Mathemafia.